हेलो दोस्तों तो कैसे आप सब लोग दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ पिस्टोल के वारे में पिस्टोल की अन्बक्सिंग करने वाला हूँ आपको दिखा देता हूँ कि यह है हमारी पिस्टोल जिसके मैं अज अन्बक्सिंग करूँगा और इसके फिचर के वारे में फिटनिस बाजिरोशिक अगर आप मेरे जैसे फिट रहना चाहते हैं तो प्लीज अधर चैनल पर भी मेरे सपूर्ट कीजिए जहां पर आपको मैं फिटनिस के बारे में भी बात करता हूं एक फिटनिस के बारे में फिरिम बात करें कर दो घर लो दोस्तों तो यह है नम पिष्ट लेटा गन जो मैंने इमोजेंस मंगाई है इसकी में खोल कर दिखाता हूं आपको के इस के इंदर क्या-क्या है तो सबसे बैलेंस को अन्बोक्स करते हैं और देखते हैं क्या निकलता है इसके अंदर मैंने कवर चुट आया अभी मैं इसका टेप काटना पड़ेगा टेप हाथ से नहीं चुट रहा है यार को सिस करता हूँ हाथ से चुट जाए तो तो तोड़ दिया निकला ने जतने अब इसके अंदर क्या निकलता है तो यह रही हमारी 9mm पिस्टोल लैटार गन है बहुत एक्कसाइट हो रहा है जल्दी निकला पार लै कि जल्दी जल्दी निकल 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 हूँ यह यह रही रहा है पिस्टोल लाइटर लिखा हुआ आप देख सकते हैं तो यह रही इसके अंदर गन है तो मुझे तो काफी वेट लग रहा है इसमें बहुत अच्छी लग रही कि काफी अच्छा वेट है इसके अंदर ओ माइब ग Beim Dad oc2 वे चलंड़ अ है इस्टेंड लगता है मझें और यह इस्टेंड है एक गन trail ुंदाइब व्यची फॉपर कमेंटल है दीचे प्लास्टिक बड़ी है इसको वी लोड होती है एकदम साइनिंग वाव क्या जबदस्त है काफी मजबूत भी है काफी अच्छी गन है मुझे तो नहीं लगता है कि यह 1000 में बहंगी हो बहुत अच्छी गन लग रही है मझे और एकदम ओजनेल लग रही है इसका वीट भी काफी 400-500 ग्राम वीट है 400 ग्राम से उपर 500 ग्राम तो सम्थिंग है तो काफी अच्छी गन है अपनी देखी होगी तो काफी अच्छी है इसका लिंक मैं देदेंगा आपको तो दोस्तों आपने देखा अन्बक्सिंग में